नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजिना और आप देख रहे हैं दा खबरदार न्यूज तो चली बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर दमों में शादी में शामिल होने आये थे बदमाश महिला की कनपटी पर बंदूक रख बाईक जोपडी में लगाई आग मदप्रदेश की दमों जीले के इमेलिया गाउं में शादी में शामिल होने आये बदमाश में जम कर उत्पात मचाया उन्होंने महिला की कनपटी पर बंदूक रख रख बाईक और जोपडी में आग लगा दी आग में बाईक और जोपडी आग से जलकर खाक हो गए रामेश्वर वालमिकी की रिपोर्ट पर सागर नाका चौकी पुलिस ने धारा 426, 436, 506 के तहत मामला दर्च के लिया है घरतना की जानकरी देतों को तीनदूआ गाउन यहां से विद्या वालमिकी ने बताया कि वह अपने माईके में भखती जी के शादी में आई हुई थी मंगलबार शाम सागर से शिवा वालमिकी दीपक वालमिकी और एक महिला पूनम वालमिकी शादी वाले घर पर आये थे घर के लोगों के साथ बैट गये तबी कुरान विवाद पर शिवा और दीपक ने विद्या से मार्किट शुडू कर दी शीवा ने उसकी कनपटी पर बंदूप रग दी उसे बचानी के लिए रिष्टेदार भी आगे नहीं आ पाएं दीपत ने विद्या की मा की जोपडी में आग लगा दी वहीं पर रखी विद्या की बाइक में लोहे की बल्लम मारते हुए आग लगा दी कुछी देर में पूरी बाइक आग की लप्टो में घिर गए घर के लोगों ने पारी जार कर आग बुझाने का प्यास किया तब तक बाइक और जोपडी आग में जलकर राख हो गई थी खटनों को अंजाम देने के पहले सागर से आया आरूपी अपने पुष्टैनी घर पर रुके जहां बनलब पुलहाडी और लोहे की रोट पुलिस को मिली है सागरना का पुलिस ने उख मामले में मामला दोच कर विवेशना मिलिया है आरूपी अभी फरार बताया जा रहे है अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रहे हैं दख़बरदार लियूज अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट था मांटेन काफे और बेकरी फास्त फूर्ट नियर्बाइ सुहागी बाइपास शिफ्टिं की टेंशन अब नो टेंशन शिफ्टिं को पैकस और मुवस हैं जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक वाक कार को सक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है तो आप देख इस बात की आज ही संपक करें डवलेट टू वन ट्रिपल जीरो सेवन वन सेवन